प्रदेश एनएसयूआई जल्द ही विधानसभा का घेराव करेगी। ये बात एनएसयूआई प्रदेश महासचिव टोनी ठाकुर ने शनिवार को Hamirpur में आयोजित पत्रकार वार्ता के दौरान कही। उन्होंने कहा कि अगर जल्द प्रदेश सरकार छात्र हितों में निर्णय नहीं लेती है और मांगें पूरी नहीं करती है तो प्रदेश में बड़ा आंदोलन होगा।
एनएसयूआई के प्रदेश महासचिव टोनी ठाकुर ने Hamirpur में पत्रकार वार्ता के दौरान कहा कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी पर अनुराग ठाकुर और जयराम ठाकुर की व्यक्तिगत लड़ाई की वजह से हजारों छात्रों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। डबल इंजन की सरकार आपसी कलह के चलते पटरी से उतर चुके हैं। उन्होंने मांग की है कि 2015 से 2018 के बैच के इंटरनल असेसमेंट पोर्टल को भी खोला जाए ताकि हजारों छात्रों को राहत मिल सके। टोनी ठाकुर ने कहा कि हाल ही में हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में हुई शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया में घोटाला किया गया है। अपात्र लोगों को नियुक्तियां दी गई हैं। सरकार विश्वविद्यालय का भगवाकरण करने का काम कर रही है, जिसके चलते ऐसी नियुक्तियां कर रही है। उन्होंने कहा कि इन नियुक्तियों को जल्द से जल्द रद्द किया जाए। साथ ही उन्होंने बीबीए और बीसीए के री अपीयर के छात्रों के एग्जाम भी जल्द करवाने की मांग उठाई है। उन्होंने कहा कि यदि मांगे पूरी नहीं हुई तो एनएसयूआई कोरोना प्रोटोकॉल को ध्यान में रखते हुए आगामी विधानसभा सत्र में सरकार का घेराव करेगी।
हैं वो पात्र ही नहीं है, वैलिड ही नहीं है, ऐसे लोगों को जो है एचपीयू द्वारा रखा जा रहा है। और साथ ही एक हमारा जो अंतिम बात है कि बीबीए और बीसीए के फोर्थ सेम के जो रीअपीयर के स्टूडेंट हैं, जिनको सप्ली आ गई थी, जिनके अभी सिक्स सेम का रिजल्ट भी आ गया है, उनके बीबीए बीसीए के फोर्थ सेम के ही एग्ज़ाम नहीं हुए हैं। तो ऐसे लोग जो हैं वो ऐसे छात्र जो हैं, ऐसे छात्र समुदाय से जुड़े हुए जो भी लोग हैं वो आगे क्या करेंगे जब उनके सिक्स सेम का रिजल्ट आ गया है और जो उनका फोर्थ सेमेस्टर के रीअपीयर का एग्ज़ाम अभी तक एचपीयू द्वारा कंडक्ट नहीं करवाया जा रहा है और ऐसे ऐसे लोगों को नियुक्तियां दी जा रही है जो उसके लिए पात्र ही नहीं है। तो ये शिक्षा के स्तर को जो है वो गिराने वाला, और जो देखिए आप लोग देखेंगे कि इस पूरे एपिडेमिक में ऐसे ऐसे फैसले सरकार द्वारा लिए जा रहे हैं जो छात्र समुदाय से लेकर आम जनता के मतलब समझ से परे हैं। तो हमारी सरकार से मांग है कि वो जल्द से जल्द जो है, चाहे वो सीयू के ऊपर हो या शिक्षकों की भर्ती के ऊपर है और बीबीए बीसीए के एग्ज़ाम को लेकर और इंटरनल असेसमेंट के पोर्टल को लेकर, हम इन सब मांगों को लेकर आगामी जो विधानसभा सत्र बैठेगा वहाँ पर जो है वो विधानसभा का जो है घेराव करेंगे NSUI Himachal Pradesh.
Bureau report, city channel, Hamirpur.